है लो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल बार्टी जी टेक्निकल में दोस्तों आज हम आपके लिए बहुती खास वीडियो लेके आए हैं इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यह बताएंगे कि हम अपने नाम से या किसी भी अन्य वैक्ति के नाम से अगर ह हम यह बहुती आसानी से जान सकते हैं और हां यह एक एंड्रोइड एप के दुआरा हम यह सब चीज जान सकते हैं इस एंड्रोइड एप की एक और खास बात है कि यह आप हमारे कहीं भी पूरे भारत के में किसी भी राज्य के किसी भी वैक्ति के नाम से हम यह जान सकते हैं कि उसके नाम से कितने वीगा खेत है कितना वीगा रखबा है तो यह बहुत ही आसान है आईए चलते हैं मैं आपको बताता हूँ कि यह कैसे होगा तो दोस्तों चलने से पहले हमारी चैनल को सस्क्राइब कर ले और वीडियो के नीचे वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट में लिख के बताए कि वीडियो आपको कैसे लगी तो दोस्तों चलते हैं इसके लिए हम चलते हैं प्ले स्टोर में प्ले स्टोर में आपको एक एप्लिकेशन मिलेगी सर्च बूले एक जमीन खसरा तो हम इसको ओपन कर देंगे, ओपन के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस फिरकार से दिखाई देगा, तो हमें खाता खसरा देखें, तो भूमी का खाता खसरा नकल का तौनी रखबा इत्यादी विर्वन देखें तो इस पे किलिक कर देगे, तो यह राज्य चुनने के लिए बोलेगा, तो हम जैसे की हमारा राज्य है, उत्तर परदेश, तो हम उत्तर परदेश को चुननेगे, उत्तर परदेश, तो उत्तर परदेश, तो यह खताउनी अधिकार अभी लेक की नकल देके इस पे किलिक कर देगे, यह कैप्चर कोड मांगेगा, तो इसको डिफाइड कर दें केशाफूर को तो दोस्तों ये आपको जनपद चुनने के लिए बोलेगा तो हमारा जो जनपद है उसको चुननेंगे तैसिल चुनने के लिए बोलेगा तो हमारा तैसिल चुननेंगे फिर आपका अपना गाम चुनने के लिए बोलेगा जो आपका गाम है गाम चुननेगे फिर इसमें कुछ इस पिरकार का इंटरफेस दिखाई देगा तो कसरा गाठा संक्या, काता संक्या, खातेदार के नाम के द्वारा खोजें तो खातेदार के नाम के द्वारा खोजें इसमें हम अपने नाम का या जिसके नाम से हमें जानना है उसके नाम के पहला अक्सर लिख देंगे और खोजेंगे तो यह option आगे तो हमारा आगया तो हम 0061 पर करते थें यह जो हमारा है उधित्रन देखें तो फिर यह फिर capture code मांगेगा तो एक capture code परने के बाद कंटिन्यू कर देंगे तो इस पिरकार इस पे आप पूरी जानकारी देख सकते हैं तो दोस्तो देखो यह पूरी जानकारी उसके नाम उसके कितने भी खेत है उसके पूरी जानकारी आ गई है दोस्तो वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कर दें